गायघाट से नौजर घाट के बीच JP Ganga Path को जोड़ने के लिए पीलरों पर सेगमेंट चढ़ाने का काम शुरू हो गया है। सुरक्षा कारणों से भद्रघाट से लेकर महावीर घाट से पहले तक गंगा मार्ग पर सभी तरह के वाहनों के परिचालन तथा लोगों के प्रवेश पर अगले 10 दिनों के लिए रोक लगा दी गई है। वहीं अशोक राजपथ से गंगा मार्ग पर प्रवेश करने के लिए वाहनों का परिचालन वैकल्पिक महावीर घाट मार्ग से शुरू हो गया है। अचानक यातायात व्यवस्था में हुए इस परिवर्तन के कारण शुक्रवार को मार्ग पर रह रहकर जाम लगता रहा। रोक के बावजूद लोग प्रतिबंधित क्षेत्र में पैदल घूमते नजर आए। खाने पीने की कई चलंत दुकानें यहां लगाने के कारण लोगों का पहुंचना जारी है। अनुमंडल अधिकारी गुंजन सिंह ने बताया कि JP Ganga Path के लिए पीलरों पर सेगमेंट चढ़ाने के दौरान लोगों की सुरक्षा को लेकर यह निर्णय लिया गया है। दस दिनों बाद भद्रघाट से वाहनों का परिचालन गंगा मार्ग पर पहले की तरह शुरू हो जाएगा। उन्होंने कहा कि यातायात व्यवस्था को सुचारू बनाए रखने के लिए महावीर घाट मार्ग में पुलिस व सुरक्षा कर्मी की तैनाती की जाएगी। गायघाट से JP Ganga Path पर पश्चिम की ओर वन वे परिचालन जारी है। गायघाट से पूरब में पटना घाट तक लगभग चार दशमलव चार किलोमीटर JP Ganga Path पर दिसंबर में वाहनों का परिचालन शुरू होगा। पूरब और पश्चिम के JP Ganga Path को जोड़ने के लिए ही गायघाट से भद्रघाट, महावीर घाट और नौजर घाट के बीच तैयार पीलरों पर सेगमेंट चढ़ाने का काम शुरू किया गया है। लगभग एक किलोमीटर दूरी तक बचे जेपी पथ के लिए सुपर स्ट्रक्चर निर्माण होना है। वहीं एक बार फिर से बता दें कि गायघाट से नौजर घाट के बीच JP Ganga Path को जोड़ने के लिए पीलरों पर सेगमेंट चढ़ाने का काम शुरू हो गया है। सुरक्षा कारणों से भद्रघाट से लेकर महावीर घाट से पहले तक गंगा मार्ग पर सभी तरह के वाहनों के परिचालन तथा लोगों के प्रवेश पर अगले 10 दिनों के लिए रोक लगा दी गई है। अशोक राजपथ से गंगा मार्ग पर प्रवेश करने के लिए वाहनों का परिचालन वैकल्पिक महावीर घाट मार्ग से शुरू हो गया है। अचानक यातायात व्यवस्था में हुए इस परिवर्तन के कारण शुक्रवार को मार्ग पर रह रहकर जाम लगता रहा। रोक के बावजूद लोग प्रतिबंधित क्षेत्र में पैदल घूमते नजर आए। खाने पीने की कई चलंत दुकानें यहां लगने के कारण लोगों का पहुंचना जारी है। अनुमंडलाधिकारी गुंजन सिंह ने बताया कि JP Ganga Path के लिए पीलरों पर सेगमेंट चढ़ाने के दौरान लोगों की सुरक्षा को लेकर यह निर्णय लिया गया है। दस दिनों बाद भद्रघाट से वाहनों का परिचालन गंगा मार्ग पर पहले की तरह शुरू हो जाएगा। उन्होंने कहा कि यातायात व्यवस्था को सुचारू बनाए रखने के लिए महावीर घाट मार्ग में पुलिस व सुरक्षा कर्मी की तैनाती की जाएगी।